सब्सक्राइब किजिए टेक्नोइन चैनल को एंड बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट टेक्नोलोजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हेलो दोस्तो कैसे हो आप उम्मीद है आप सब ठीक हो दोस्तो बहुत दिनों के बाद आया हूँ तो सोचा था कि क्या वीडियो बनाओ तो दिमाग में एक क्वेशन आया जो कि एक विवार ने पुछा था कि एक्शन कैमेरा कैसा लेना है क्या लेना है और अल्सो क्या स्पेसि देखिए मैं हूँ भासकर आप देख रहे हो टेक्टो इंग सो लेट स्टार्ट दोस्तो कूर सुरू करने से पहले मैं आपको रिक्वेस्ट करता हूँ अगर ये वीडियो आप फर्स ताइम देख रहे हो एंड इस चैनल पर नहीं हो देन प्लीज प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल दोस्तो फर्स वान इमेज स्टेबलाइजेशन ये क्या होता है जब आप वीडियो करते हो दैन वीडियो का सखिनेश अगर वीडियो नहीं हिले दैन आपका जो वीडियो है वीडियो क्वालिटी बहुत बरिया होने वला है इसलिए इमेज स्टेबलाइजेशन का ज़रूरत परता है जैसे 아प कुछ बमौतनों भलीलो अगर देखे होंगे उस नह बदिया नहीं देखने में तो एक्षान कामेरा में ज्यादा तर ज्यादा जो हे पिशर नहीं वीडियो बनाता है तो वीडियो का μέl Ins day उसका बिल क्वालिटी कैसा है जैसे एक्षन केमेरा आप रहेमें मसौल में डास्ट में आप लियू बनाने वालें बारा टो वैसे ही जगह पे होता है तो इसलिए ऐसा बिल क्वालिटी वाला एक्शन केमरा आपको मलब खरीदना है जिससे उस सब में कुछ दास्त हो माध हो या वाटर हो कुछ भी एफेक्ट नहीं होने वाला है थर्ट यह कि उसका फिक्सर क्वालिटी विडियो क्वालिटी केमरा का जिसमें आपका एकदम पुरा तॉप लेवल तो नहीं मिलेंगे पर सटिस्फेक्टरी जो है रिजलुइशन आपको मिलने वाला है नेक्स तिंग इसका जो फिशर्स फिशर्स कैसा है फिशर्स यानि कि अगर आप टाइम लेप्स वीडियो यानि कि फास्ट जो मुविंग वीडियो होता है ताइम लेप्स वीडियो स्लो मोशन वीडियो लूप वीडियो वो सब अगर आप वहां पे फेसिलिटी अगर आप आपका action camera में मिलता है तो definitely आपका जो camera है उसमें पूरा प्रॉपर होने वाला है तो इसलिए आप वहां पर भी satisfy होने वाले हो क्योंकि time-lapse video भी जरूरत परता है slow motion भी जरूरत परता है loop video भी आपको जरूरत परता है and also one more important thing कि कितना frame per second वह video record करता है यह सब आपको जो है डेखना पड़ता है next thing field of view यह क्या होता है जो action camera होता है वह wide-angle lens डिया जाए रहता है वह 140 degree wide मलब angle से लेके 170 degree तक रहता है जितना आप field of view इतना मलब यानि कि 170 top जो हता है अगर लेते हो definitely वह बढ़िया होने वाला है क्योंकि जितना action camera है मतलब ऐसी जगा पर यूज करने वाले हो जिसमें पुरा natural beauty होने वाला है या आप कही city तोर पर जाते हो पुरा city का भी होने वाला है अगर आपको face देखना तो इतना action camera खरिदते हो then definitely you will be satisfied अगर आपको अभी भी doubt है then आप comment box में जो है पूछ सकते हो and also description में जो है कुछ link दिया गया है action camera बाजर action camera then वहाँ पर जाके जो है आप खरिद सकते हो and दोस्तों जो है कम range से लेके बहुत बड़ी range तक जो है action camera मिलता है तो आप अगर कम range बाला लेते हो then definitely image stabilization वगेरा वगेरा जो है आपको नहीं मिलने वाला है शिर्फ action camera आपको जो है मिलने वाला है and also जो है image stabilization का बारे में जो हर कवी website में हर कोई action cameras में नहीं रहता है अगर माली जो आपको कुछ कॉलम नहीं मिलेंगे जहां पर image stabilization yes or no लिखा रहता है तो वो जाके आप गुल में search किजिए image stabilization is there or not तो main important thing image stabilization वाला एक action camera खड़ी दो and also main last जो आपको point ध्यान में रखना है यह है कि उसका accessories accessories क्या रहता है उस camera के साथ क्या-क्या accessories आने वाला है क्योंकि आप action camera cycle में motorbike में help and में hand में माथे पे आप जो है लगाने वाला हो तो वो सब सीजो है आपको मिलने वाला है कि as a pack as a combo आपको मिलता है कि नहीं मिलता है अगर वो सब मिलता है डेफिनेटली गुद अफ फुल पैक ऑफ एक्शन camera गोफर एडवेंसर स्पोर्ट नेक्स तिंग अगर आपको point and shoot लेना है या action camera लेना है उन दोनों में से मेरे जो बता हूंगा नेक्स वीडियो में कि कौन सा point and shoot camera आपको मलब अच्छा होंगे नेक्स आपका जो है Canon Z7 X Mark II जो की price around 45-45,000 आपको मिलता है यह अगर आपको लेना है या कुछ भी point and shoot लेना है या action camera लेना है थोड़ा मलब बाएं दाएं आपको दिखने वाला है पर आप जो है अगर cycling करते हो या paragliding या skydiving अगर करते हो अगर पराशुट के साथ आपका face and also wide view अगर मिलता है definitely आपका वीडियो बहुत ही सुन्दर होने वाला है अगर आप Canon Z7 X लेते हो या कुछ भी point and shoot लेते हो मजा नहीं आने वाला है अगर एक ही साथ आपका पूरा का पूरा व्यू आता है definitely आपको भी पसन आने वाला है तो इसलिए उसा प्राइस भी ज्यादा नहीं है अगर आप GoPro Hero 4 लेते हो जोगी 35 29 से 35,000 आपको मिल जाने वाला है तो आप 29,000 जो है कुछ कोपन बगरा लगा क आपको 25,000 जोटेख वान एक्शन केमेरा क्योंकि एक्शन केमेरा आप जहां पे भी जाओ अगर आप सीटी टोर पे जाओ दैन डेफिनेटली आपका फेस के सार आपका आदमी के सार पुरा सीटी वी आने वाला है तो वो सीटी में भी एडवेंशर स्पोर्स में भी पानी क के नीचे 20 हर कई जो है आप लेके जा सकते हो दिस इस इस अप एक्शन केमेरा लो उपर से 20 चोता है तो इसलिए आप एक्शन केमेरा ले लो अगर आप पॉइंट एंड शूट लेका लेना चाहते थे आइधिंग यह जो वीडियो है आपको पसंद आ गया अगर पसंद रह किया ही दी लाइक एंड दोस्तों के साथ शेयर किजिए और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल थेंक यू फर वाचिए